क्या कर रही हूँ? Brainstorming कर रही हूँ। ऐसे नहीं करते, तो आप बताएं कैसे करते हैं? teach online, जी हाँ, teach online पे साइमा आपके सामने। Brainstorming बिल्कुल वो नहीं है जो मैं शुरू में कर रही थी, लेकिन brainstorming को आज ज़रूर डिस्कस करेंगे। ये topic मैंने क्यों पिक किया? जब हम online teaching भी करते हैं तो हमें teaching strategies का पता होना या उसको रिवाइज करना या उसको एक्सप्लोर करना ज़रूरी है। तो हम पहले brainstorming को एक्सप्लोर करेंगे और उनको tools से कनेक्शन बनाएंगे ताकि ये हमें समझ में आए कि हर वो स्ट्रैटेजी जो हम क्लासरूम में यूज़ करते हैं उसका डिजिटल टूल क्या हो सकता है, किस तरह से उसको रिप्लेस किया जा सकता है। कुछ हम आइडियाज़ भी डिस्कस करेंगे यहाँ पे। तो let's see कि brainstorming होता क्या है। Brainstorming आइडियाज़ जनरेट करने का नाम है, यानी कि आइडियाज़ को आप जनरेट करते हैं, आप उसको एक्सप्लोर करते हैं। अब मैं एक teacher हूँ, मुझे तो एक ही आइडिया आएगा, लेकिन अगर मेरे पास 25 बच्चे हैं और एक मैं ओपन एंडेड क्वेश्चन पूछ लेती हूँ तो वो डिफरेंट परसेप्शन, 25 डिफरेंट परसेप्शन से मुझे उसी सवाल का जवाब मिलेगा। अब यहाँ पे एक सवाल के क्या वो जवाब सही है, सही हो या नहीं हो, लेकिन उस वक्त हमने पॉइंट आउट नहीं करना है। मेरा एक बहुत ही पुराना एक स्टेटमेंट है जो मैं बहुत सारी अपनी ट्रेनिंग्स में एक्सप्लेन करती हूँ या मैं इसको डिस्कस करती हूँ कि it's just like कि एक बोट है जिसको आप चलाने जा रही हैं, ठीक है, या चलाने जा रहे हैं और उसमें आपको सवार करना है, यानी कि आपने सारे बच्चों को उस बोट पे सवार करना है। तो ये वो तरीका है brainstorming, जहाँ पे अगर आप क्लास के शुरू में करते हैं तो बच्चे आपके साथ सवार हो जाते हैं, इंगेज हो जाते हैं। Let's say for example कि मैं एक सवाल लिखती हूँ, पैटर्न्स क्या हैं, और बच्चे जवाब देते हैं कि भाई जूतों में पैटर्न है, इसमें पैटर्न है, ब्लॉक में पैटर्न है, let's say कि इसमें भी पैटर्न है। तो बच्चे जब इस तरह के रिस्पॉन्सेज देते हैं तो उनकी अब सारा ध्यान, उनके सारी अटेंशन teacher के ऊपर होती है कि हमने तो अपना जवाब दे दिया, अब teacher क्या बताएगी या teacher किस जवाब को सही बोलेगी, क्योंकि teacher की एक्नॉलेजमेंट बड़ी IMPORTANT होती है बच्चे के लिए। तो जब वो वेट करते हैं teacher का कि ठीक है क्या जवाब देंगे, तो उनकी सारा इंगेजमेंट लेवल जो है वो थोड़ा सा हाई हो जाता है, जो कि हमें अपने क्लासरूम स्टार्ट करने के लिए ज़रूरी होता है कि हम बच्चों को अपने साथ सवार कर लें, ताकि हम उस बोट को जो हम स्टार्ट कर रहे थे, हम बोट को, उसमें हमारे बच्चे सवार हो जाएं और हम आहिस्ता आहिस्ता उसको सेल करते हुए अपने ऑब्जेक्टिव को रीच करें, यानी कि अपने डेस्टिनेशन पे पहुंचें। तो ये एक स्टार्टर के तरीके से बहुत ही इंटरेस्टिंग वो होता है। अब एक और चीज़ बता दूं कि देखें, जब हम online पर्टिकुलरली brainstorming करते हैं, स्टार्टिंग वाले पार्ट की बात कर रही हूँ, जब हम लेसन के स्टार्ट में brainstorming करते हैं, दो और आइडियाज़ भी हैं उसको भी हम डिस्कस करेंगे, लेकिन स्टार्टिंग वाले पे बात करें पहले। तो जब हम लेसन के स्टार्ट में brainstorming करते हैं तो अगर हम वाइट बोर्ड पे यूज़ करते हैं तो इशू ये आता है कि वाइट बोर्ड हमें अपने लेसन की डिलीवरी में इस्तेमाल करना होता है तो हमें इरेज करना पड़ता है। लेकिन एक फ़ायदा जो कि online इसमें हो सकता है, online वाला जो टूल है, let's say कि पैडलेट यूज़ कर रहे हैं, अगर पैडलेट मैं यूज़ कर रही हूँ तो मेरे लिए फ़ायदा ये है कि उस पैडलेट को मैं सेव कर सकती हूँ जो मैंने लेसन के शुरू में brainstorming के लिए यूज़ किया था, उसको मैं सेव कर सकती हूँ और बाद में जब लेसन ख़त्म हो जाता है तो मैं बच्चों को दिखा सकती हूँ और उस पर मज़ीद फीडबैक ले सकती हूँ। तो क्या होगा कि बच्चे भी देख पाएंगे कि उनका इनिशियल अंडरस्टैंडिंग क्या थी, यानी कि लेसन के शुरू में उनकी अंडरस्टैंडिंग क्या थी और आपके पूरे लेसन पढ़ाने के बाद उनकी अंडरस्टैंडिंग क्या हो गई। तो उनके लिए भी एक रिफ्लेक्टिव पॉइंट होगा, यानी कि वो स्पाइरल learning होगी, छोटे से बड़े से बड़े से बड़ा। तो that is called spiral learning. Curriculums भी स्पाइरल होते हैं, हम डिफ़िकल्टी लेवल बढ़ाते जाते हैं, हम सिंपल से शुरू करते हैं और कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ाते जाते हैं। तो जब हमने brainstorming से स्टार्ट किया, हमने जनरल आइडियाज़ लिए, बच्चों की प्रायर नॉलेज को गेज किया, जो कि वाइगॉट्स्की का भी कहना है कि प्रायर नॉलेज से शुरू करें ताकि बच्चों की इंगेजमेंट बढ़ जाए, और फिर इसके बाद इसको स्कैफोल्डिंग प्रोवाइड करें ताकि वो मास्टरी लेवल पे पहुंच जाएं। तो वो स्पाइरल learning भी जो है वो brainstorming से अगर स्टार्ट होती है तो बहुत आसान हो जाती है कि यहाँ से आपने स्टार्ट की, अपने लेसन को पढ़ाया और फिर इसके बाद एक रिफ्लेक्शन का मौका दिया towards the end of the classroom कि भाई आपने क्या सीखा और क्या नहीं सीखा, तो जो है, और पहले आपने क्या समझते थे और अब आपने क्या सीखा। ये तो एक तरीका हो गया brainstorming का। अब दूसरा तरीका एक ये होता है कि problem सॉल्विंग। प्रॉब्लम सॉल्विंग में जैसे आपने कोई प्रॉब्लम स्टेटमेंट दे दिया सेंटर में और बच्चों से कहा कि इसको सॉल्व करने के क्या तरीके हो सकते हैं, कोई केस स्टडी दे दी कि भाई इसमें आपको क्या लगता है कि कोई ओपन एंडेड क्वेश्चन दे दिए कि किसका कसूर है, तो ये भी एक तरीका होता है जहाँ पे हम ये सोशल स्टडीज़ में यूज़ कर सकते हैं, हम इसको इंग्लिश में यूज़ करते हैं। हम प्रॉब्लम स्टेटमेंट दे देते हैं और बच्चों को उसको सोल्यूशन जनरेट करने का बोलते हैं। तो 25 बच्चे 25 सोल्यूशन लाएंगे, अगेन कोई सोल्यूशन गलत नहीं होगा क्योंकि कोई ना कोई उसमें परसेप्शन होगा बच्चे का, कोई ना कोई इसकी थिंकिंग होगी। आपने बच्चे को सोचने पे मजबूर किया जो कि अदरवाइज शायद वो नहीं करता। सो ये एक और brainstorming का फ़ायदा। तीसरा फ़ायदा मैं आपको बताऊं, creative राइटिंग। Creative राइटिंग सबसे मुश्किल टास्क होता है बच्चों के लिए भी और कभी कभार हमारे लिए भी, क्योंकि creative राइटिंग की हमें आदत नहीं है। और अगर आप जेनेरिकली भी देखें कि अगर हम बच्चों को स्टोरी लिखने को देते हैं तो उनकी स्टोरी सारी एक जैसी होती हैं। अगर मेरे पास 25 बच्चे हैं तो 25 के 25 बच्चे एक ही स्टोरी लिख रहे होंगे। या अगर मैं उनको कोई पैराग्राफ देती हूँ advantages and disadvantages of digital media, तो वो एक ही जैसा आ रहा होता है कि भाई ठीक है ये एडवांटेज है, या फिर बच्चे भूल जाते हैं और फिर बाद में डिसएडवांटेज लिख रहे होते हैं। तो यहाँ पे वो माइंड मैप कर सकते हैं। माइंड मैप करने से दो तीन चीज़ों पे फ़ायदा होगा। एक तो ये हो गया कि आपने हायरार्कीज बना ली कि एक तरफ एडवांटेजेस लिखूंगी, एक तरफ जो है वो डिसएडवांटेजेस लिखूंगी, एक तरफ मैं जेनेरिक बात करूंगी, एक तरफ मैं इसको कंक्लूड करूंगी। तो मैं ये पॉइंटर्स लिख दिए कि मैं ये बातें करूंगी। अब वो जैसे जैसे याद आते जाएंगे मैं पॉइंटर्स अपने इंक्रीज करती जाऊंगी। अब उसके बाद एक और चीज़ मैं करूंगी कि मैं वोकैबुलरी का एक माइंड मैप करूंगी कि ठीक है, अगर मैं डिजिटल मीडिया यूज़ कर रही हूँ तो क्या मैं हर दफ़ा डिजिटल मीडिया यूज़ करूंगी, डिवाइसेस यूज़ कर सकती हूँ, online डिवाइसेस यूज़ कर सकती हूँ, या कोई और भी वर्ड है जो कि मैं इस पर्टिकुलर creative राइटिंग में यूज़, क्योंकि सेम वर्ड रिपीट करना is not very impressive in creative writing. तो ये एक और तरीका होता है कि माइंड मैप या brainstorming में आप उस आइडिया को जनरेट करते हो जो आपका creative राइटिंग का आइडिया है, which helps you in writing your final. एक और भी तरीका होता है ग्राफिक ऑर्गेनाइजर का, जो कि हम नेक्स्ट उसमें भी पिक करेंगे, लेकिन अभी फिलवक्त हम फोकस रखेंगे brainstorming पे। तो brainstorming एक बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी है बच्चों को इंगेज करने के लिए, लेकिन वही वाली बात है कि सिर्फ ये क्लासरूम में नहीं यूज़ होनी चाहिए, ये online क्लासरूम में भी यूज़ होनी चाहिए। आप brainstorming करें, पैडलेट इस्तेमाल करें, वाइट बोर्ड शेयर कर चुकी हूँ उसको भी देख लें, पैडलेट को भी देख लें, कोलैबोरेटिव वॉल को, और भी मज़ीद tools शेयर करूँगी जो कि आप brainstorming के लिए यूज़ कर सकते हैं। अगेन brainstorming सिर्फ क्लास के शुरू में नहीं, सेंटर में, टुवर्ड्स the end कहीं भी यूज़ हो सकती है। डिपेंड करता है कि आपके लेसन का फ्लो क्या है। क्या आप प्रॉब्लम सॉल्विंग करवा रहे हैं तो कहीं ना कहीं मिडल में होगी, आप अगर brainstorming करवा रहे हैं तो कहीं ना कहीं स्टार्ट में होगी, ऊपर नीचे भी हो सकती है। डिपेंड करता है कि आपके लेसन का क्या ऑब्जेक्टिव है और क्या फ्लो है। अब ये याद रखिएगा कि ये स्ट्रैटेजीज हम याद रखेंगे ताकि हम जब अपने लेसन प्लानिंग का training अटेंड करेंगे या कि हम अपनी क्लास करेंगे लेसन प्लानिंग की, तो हम इन स्ट्रैटेजीज को वहाँ पे कनेक्ट करते जाएंगे। तो हम वहाँ पे एक्सप्लेन नहीं करेंगे, हम उसको एक्सप्लोर नहीं करेंगे, एक्सप्लोर हमने आज कर ली, लेकिन वहाँ हम उसका कनेक्शन बनाएंगे। I hope कि आज की क्लास भी आप लोग को समझ आई होगी, मज़ा आया होगा। brainstorming क्या है ज़रा लिख के बता दें नीचे, आपको क्या समझ में आया, कितना समझ में आया, नीचे कमेंट में brainstorming क्या है। और मुझे जिसका कमेंट अच्छा लगा उसको मैं बड़ा वाला लाइक खुद दूंगी, ठीक है। Thank you so much and subscribe करना नहीं भूलें, कमेंट करना नहीं भूलें, लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलें, और अगली video के लिए तैयार रहिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।